नमस्कार, I hope कि आप सब लोग घर में हो और खुस हो और जो लोग लोगदाउन से पहले साधी किये थे उन लोगों को मेरे तरफ से हमेशा आशिर्वत रहेगा और मैं भगवान से दुआ करूँगा प्रे करूँगा कि आप लोग जल्दी ही 100 बच्चों की माबाप बन जाओ आपको क्या लगता है रभीन रेना थाकुर जी को हमारा भारत का जो नेशनल एंथे में उसके लिए सब क्रेडिट दिया जाता है बिल्कुल नहीं रभीन रेना थाकुर जी ने बंगला देशनल नेशनल एंथे में आमार सनर बंगला ये सब उसका ही क्या धरा है और ब्रिटिश ने इसके लिए उनको नाई डूट का भी ओफर्ट किया था लेकिन जालिवान वाला बात का हत्याकंदा के बाद उस ओफर्ट को रिफिस्ट क कंसे की है लाई छो आपके लिए और मेरे लिए इंपोसिबल है रिश्टेक्ट भारत ने रिसेंटली एरुप्यन उन्योन को क्रोंस्त किया है लेकिन कहां पर पता है। दूद्ध प्रड्यूस करने में हमारा भारत ने 32.4 मिल्योन टॉप्र प्रड्यूस करके इरुपयन उन्यों को हरा दिया है। सुनने में आजीब लगता है लेकिन यही सच है इसलिए तो इंट्रेस्टिंग फैक्स भोगते हैं है कि नहीं सुगार यानि चिनी को एक्स्ट्रेक्शन और फ्योरिफाइंग करने में हमारा फारत देश माहिर है नंबर वान पे है और बाहर देशों का लोग भी हमारा फारत से यह सिखते है कि चिनी को एक्स्ट्रेक्शन और फ्योरिफाइंग करते कैसे है यह मैं क्या सुनना वाई शु अभी फारत नंबर तूपे क्यों है अब लोग जज करो जज करो कोमेंट में बता दो फारत नंबर तूपे क्यों है कोई और भी हो सकता था ना इक फारत से ज्यादा थो इह बार के देश्वाला बोलता है तो नंबर तूपे कोई और भी हो सकता था लेकिन फारत नंबर अगर सही हुआ तो मैं पिन कर दूगा उसको ठीक है है हमारा फारत का जो पहला रोकेट था वह बहुत छोटा था और उसका वजन भी बहुत कम था उसको लॉंच किया था तीरुवंठमपुराम के जोकिट केरला में है और उसको उस रोकेट को ट्रैंसपोर्ट किया था इसके साथ ट्रैंसपोर्ट किया था पता है एक साइकल के साथ उसको साइकल में लेकर गया था तीरुवंठमपुराम तक में यह सच्छे क्या है बिल्कुल सच्छे है हमारा फारत में हाथियों को नेला जाता है उनको बोडी मसाज्ज भी आ जाता है साथ में खाना भी देलता है लेगिन क्या पे पुनेत्र कोठा ओफ हाथियार्थ जो की केरला में है और यही एक डेश के लिए बहुती बड़ा स्टेप है अभी हम बात करते हैं एक हमारा फारत का कंपेनी के बारे में जिसका नाम है हेवेल्स जी बिल्कुल अपने से चुना है हेवेल्स इसको खरिदा था 10 लाक रूपया में हावेलिराम गुपता जी ने और इस कंपेनी को खरिदने से पहले इसका नाम छोटा मड़ था लेकिन अर्थ का पैरा कंपेनी है जिसको खरिदने के बाद नाम रखा गया पहले से नाम नहीं था अभी हेवेल्स का ओनर हेवेल्स नाम गुपता जी नहीं है अभी है किमत राइगुपता स्नेक्स एंड लीडर्स गैम जो है वह और जिनेत वह था हमारा भारत में और इसको इन्वेंट किया था कुछ बच्चों को सिखाने के लिए अबाउट कर्मा लेकिन बाद में यह गैम कॉमर्सिल हो गया और अभी यह हमारा पूरा वोल्ड में मोस्ट पोपुलर गैम है बो कि रिलीजियस रिजियन है या किसी का पर्सनल स्वाइज है पता नहीं है लेकिन फारत में 20-40 वर्जन लोग प्योर वेजदिरियन है और इसलिए फारत को वेजदिरियन फ्रेंडी देश कहा जाता है तो यही था एक छोटा इंफर्मेशन वाला वीडियो आप लोगो के लि पर भी दो यही था जाता है यही था गला वीजद से नहीं है